नमस्कार, मेरा नाम है shivamkumarlotusway और मैं आज आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ the crab that played with the sea. सबसे पहले हम इस लेसन के टाइटल के बारे में जानेंगे। The crab that played with the sea का मतलब होगा वह केकड़ा जो समुद्र के साथ खेलता था। यह लेसन एक शॉर्ट स्टोरी है जिसे चिल्ड्रंस लिटरेचर यानी कि बाल साहित्य के रूप में लिखा गया है। इस लेसन के राइटर हैं rudyard kipling. सबसे पहले हम राइटर ऑथर rudyard kipling के बारे में जानेंगे। rudyard kipling rudyard kipling का पूरा नाम है Joseph rudyard Kipling. Rudyard Kipling का बर्थ हुआ था थर्टी दिसंबर 1865 में और इनकी मृत्यु हुई थी एटीन्थ ऑफ जनवरी 1936 में। अब आप rudyard kipling का एक बहुत ही प्यारा फोटोग्राफ इस स्लाइड में आसानी से देख पा रहे हैं। rudyard kipling एक नोबेल प्राइज विनर हैं और यह उस समय सबसे यंग नोबेल प्राइज रेसिपिएंट थे। अब हम बात करेंगे rudyard kipling के कुछ बहुत ही फेमस वर्क के बारे में, जैसे the jungle book, जिसका मोगली का किरदार विश्व भर में प्रसिद्ध है, द वाइट मैन्स बर्डन और the man who would be the king इनके कुछ बहुत ही फेमस लिटरेरी वर्क रहे। अब मैं आपको इस कहानी के सबसे मुख्य किरदार से मिलाता हूँ। ये है पाऊ अम्मा। ये कहानी का मुख्य किरदार है जो समुद्र के साथ खेलता है। इस कहानी में तीन और किरदार हैं। ये है मैजिशियन जो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अगला किरदार है आदमी का और उसकी बच्ची का। अब हम इस कहानी की शुरुआत करते हैं। मैं आप सभी को ये कहानी बेहद सरल व आसान शब्दों में एक्सप्लेन करूंगा। शुरुआत में ही सबसे बड़े जादूगर ने पृथ्वी और सागरों को तैयार किया। उन्होंने सभी जानवरों को बुलाया और हर एक जानवर को खुद से खेलने का निर्देश दे दिया। फिर आदमी अपनी बच्ची को लेकर आया। जब जादूगर सभी को यह समझा रहा था कि तुम्हें सिर्फ आदमी की बात माननी है, तभी एक केकड़ा वहां से फिसल कर भाग गया और उसने कसम खाई कि वह किसी के भी निर्देश का पालन नहीं करेगा। उसे सिर्फ छोटी बच्ची ने जाते हुए देखा। जब सभी जानवरों को आदेश दे दिया गया, उसके बाद जादूगर ने पृथ्वी की एक सैर की ताकि वह यह जांच कर सके कि सभी लोग क्या कर रहे हैं। और फिर उसने पहाड़, रेगिस्तान, दलदल और द्वीप बनाए। फिर वह पर्क नदी के पास आदमी से मिला। तब आदमी ने उसे बताया कि सभी जानवर और पृथ्वी उसकी बात मान रहे हैं, लेकिन समुद्र उसकी बात नहीं मान रहा। समुद्र समय समय पर उसके घर को डुबो देता है और उसकी डोंगी को फंसा देता है। वह दोनों छोटी बच्ची के साथ डोंगी में बैठ गए और समुद्र में उनकी डोंगी बहने लगी। सभी धरती और चांद पर रहने वाले लोगों ने खुद को ओबीडिएंट न होने के लिए जिम्मेदार नहीं बताया फिर छोटी बच्ची ने बताया कि किस तरह वह केकड़ा फिसल कर भाग गया था। फिर वे सभी लोग पोसट टसक पहुंच गए, जो कि समुद्र का दिल था। यहाँ पर पृथ्वी में एक खोखला होल था, जहां पर एक पेड़ लगा हुआ था जिसमें कई सारे मैजिकल नट्स लगे हुए थे। वहां पर उन्हें पाऊ अम्मा राक्षसी केकड़ा मिला, जो कि ज्वार और भाटे के लिए जिम्मेदार था। जब भी वह समुद्र में जाता तो ज्वार आ जाता और जब भी वह बाहर आता तो भाटा आ जाता। जादूगर ने उसे बाहर बुलाया और एक जादुई नट तोड़ दिया, जिसे उस छोटी सी बच्ची ने उठा लिया। जादूगर ने केकड़े का शेल छीन लिया। पाऊ अम्मा अपने शेल को वापस मांगने लगा। केकड़े ने उन सभी के लिए एक सौदा किया कि उसका शेल वापस कर दिया जाए, जिसके बदले में जादूगर ने उसे इतना छोटा बना दिया कि अब केकड़ा पत्थरों के पीछे और झाड़ियों के पीछे छिप सकता था और उसे साल में एक बार अपना शेल त्यागना होगा। छोटी बच्ची ने उसे अपनी केचियां दे दी ताकि वह नारियल में छेद कर पाए। आदमी घर जाने के लिए शिकायत करने लगा। तब चांद पर रहने वाले एक मछुआरे ने समुद्र में ज्वार और भाटे की जिम्मेदारी ली। ज्वार भाटे को इंग्लिश में फीब्राइल रिफ्लक्स कहा जाता है। अगर मैं इसे आसान भाषा में कहूं तो समुद्र में जल का वेग जब बढ़ता और घटता है, इस प्रक्रिया को ज्वार भाटा कहा जाता है। अब पाऊ अम्मा के बच्चे समुद्र के किनारे रहते हैं और नारियल खाने के लिए पेड़ों पर चढ़ सकते हैं। उन्हें पकड़े जाना अच्छा नहीं लगता और अगर तुम उन्हें पकड़ने जाओगे तो वो तुम्हारी चुटकी काट लेंगे। दोस्तों, ये था इस पूरे लेसन का एक्सप्लेनेशन। आशा करता हूँ आपको ये video अच्छा लगा होगा। अगर video अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, एक पेड़ जरूर लगाएं, अपने आसपास सफाई बनाए रखें। बहुत बहुत धन्यवाद।